हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Samrat education में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए bsc agriculture first semester के एक विषय Fundamentals Of Agronomy का तीन से चार मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं दोस्तों, जिसमें से आपके एग्जाम में कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को agronomy का कुल चालीस से पैंतालीस क्वेश्चन कराने वाला हूं दोस्तों, जिसमें से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप लोग को मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पैंतालीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसका पीडीएफ आज दे दूंगा। कल मैं नहीं दे पाया क्योंकि कुछ काम आ गया था, तो आज मैं दे दूंगा। और ये जो मैं क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ ये इसी पैंतालीस क्वेश्चन में से तीन से चार क्वेश्चन है। तो दोस्तों आप लोग पीडीएफ जरूर ले लीजिएगा। और यदि इस वीडियो का भी पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ ले सकते हैं। और दोस्तों आप लोग फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों है, मिश्रित खेती के लाभ तथा हानियों का वर्णन कीजिए। मिश्रित खेती का लाभ क्या है और हानि क्या है। उससे पहले दोस्तों आप लोग जान लीजिए कि मिश्रित खेती होता क्या है। एक ही स्थान पर एक समय में एक से अधिक फसल को फसल का उत्पादन करना मिश्रित खेती कहलाता है। एक ही स्थान पर, जैसे दोस्तों आपने अपने खेत में मटर की बुआई कर दी है, उसी में दोस्तों आपने सरसों की भी बुआई कर दी, तो दोस्तों उसी को मिश्रित खेती कहते हैं। तो इससे लाभ और हानि क्या है उसको देखेंगे। तो सबसे पहले मिश्रित खेती से लाभ देख लेते हैं कि मिश्रित खेती से लाभ क्या क्या है। मिश्रित खेती में दोस्तों फसल की अधिक पैदावार प्राप्त की जा सकती है। जैसे दोस्तों आपके दो फसल पैदा कर सकते हैं, जैसे एक मटर मटर को पैदा कर रहे हैं, एक सरसों को पैदा कर रहे हैं, तो दोनों का दोस्तों उत्पादन होगा तो थोड़ा ज़्यादा उपज प्राप्त की जा सकती है। मिश्रित खेती से मृदा की उर्वरा शक्ति कायम रहती है। मृदा की दोस्तों जो उर्वरा शक्ति है कामन रहती है, कायम रहती है, बनी रहती है। भूमि का उचित उपयोग होता है। मिश्रित खेती में भूमि का उचित उपयोग होता है। मौसम विषमताओं का खतरा कम किया जा सकता है। जैसे दोस्तों मौसम बदल गया तो दोस्तों उसकी विषमताओं का खतरा कम हो जाता है दोस्तों मिश्रित खेती में। अगला है खरपतवारों को नियंत्रण में सहायता मिलती है। मिश्रित खेती रहेगा दोस्तों तो खरपतवारों के लिए ज़्यादा जगह नहीं मिलेगा, तो दोस्तों वहाँ पर खरपतवार नियंत्रण में सहायता मिलती है। आगे देखते हैं, मृदा क्षरण की रोकथाम में मिश्रित फसल से अधिक सहायता मिलती है। जैसे दोस्तों मृदा क्षरण जो होता है, मृदा कटाव जो होता है, रोक उसके रोकथाम में मिश्रित फसल से अधिक सहायता मिलती है। मृदा कटाव कम हो जाता है। फसलों के उत्पादन लागत को श्रम पूंजी आदि से बचाकर कम कर सकते हैं। दोस्तों यदि हमने किसी फसल को बोया है उसके बाद उसके कटने के बाद बोएंगे तो उसमें भी जुदाई बुआई खाद लगेगा। यदि एक ही साथ एक ही बो देंगे तो दोस्तों एक ही खर्च में पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों उसमें श्रम पूंजी आदि में समय बच सकता है दोस्तों।
कृषक की घरेलू आवश्यकताओं की पूर्ति अधिक होती है। दोस्तों कृषक के घरेलू आवश्यकताओं की पूर्ति भी हो जाती है। फसल को मिश्रित रूप से उगाने से फसल की पशुओं व जंगली जानवरों से रक्षा की जा सकती है। दोस्तों मिश्रित फसल से फसल की रक्षा की जा सकती है, पशु और जंगली जानवरों से, कीट व बीमारियों से फसल की रक्षा की जाती है दोस्तों मिश्रित खेती से। दोस्तों मिश्रित खेती का यह लाभ था जो मैंने आप लोगों को दस लाभ उसके बता दिए। अब दोस्तों इसकी हानियाँ देखेंगे, मिश्रित खेती से हानियाँ क्या हैं। दोस्तों निकाई गुड़ाई करने में कठिनाई होती है। दोस्तों जैसे मिश्रित खेती है दोस्तों, एक ही स्थान पर यहाँ पर मटर बोया गया है, यहाँ पर सरसों बोया गया है। दोस्तों यदि इसमें आप लोग कुड़ाई और निराई करना होगा तो बहुत परेशानी होगी, बहुत दिक्कत होगी। दोस्तों कुड़ाई और निराई कर निकाई करने में बहुत कठिनाई होती है। खरपतवारों को रासायनिक विधि से नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। खरपतवारों को रासायनिक विधि से नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। जैसे दोस्तों मार्केट में आप लोगों की दवा आ गई है कि यदि गेहूं के खेत में दोस्तों सरसों जाम गया है, मतलब सरसों लग गया है, तो उसे दवा मार देंगे तो सरसों जल जाएगा और गेहूं ऐसा ही सेफ सेफ रहेगा। लेकिन दोस्तों यदि आप लोग से दोनों फसल मतलब मिश्रित खेती की है, जैसे मटर और सरसों की, दोस्तों यदि उसमें आप मारना चाहेंगे तो नहीं मार सकते हैं, दोनों को नुकसान हो सकता है या एक को नुकसान हो जाएगा, तो उसमें रासायनिक विधि से नियंत्रित नहीं किया जा सकता है खरपतवारों को। अगला है मिश्रित फसल के पकने का समय अलग अलग हो सकता है। जैसे दोस्तों मटर अलग समय में पकेगा और सरसों अलग समय में पकेगा, तो जिससे फसल काटने में भी परेशानी होगी, दो बार काटना पड़ेगा और फसल काटने में भी परेशानी होगी। फसल का शुद्ध बीज प्राप्त नहीं किया जा सकता है। जैसे दोस्तों फसल का शुद्ध बीज भी उसमें प्राप्त नहीं किया जा सकेगा और फसलों के गुणों में भी कमी आ जाती है, कुछ गुण में भी कमी आ जाती है दोस्तों फसलों के। आगे देखते हैं, मिश्रित फसल उत्पादन में फसलों के रोग एवं कीट पतंगों के नियंत्रण में कठिनाई आती है। मिश्रित फसल में दोस्तों क्या होता है कि फसल के जो रोग होते हैं और कीट होते हैं उनके नियंत्रण में भी कठिनाई आती है, उनको नियंत्रित करना बहुत थोड़ा कठिन हो जाता है। अब देखेंगे दोस्तों कार्बनिक खेती क्या है और कार्बनिक खेती का महत्व क्या है। तो दोस्तों खेती की वह प्रणाली जिसमें रसायनों का पूर्ण बहिष्कार किया जाता है उसे कार्बनिक खेती कहते हैं। जिसमें रसायन का तनिक भी दोस्तों उपयोग नहीं किया जाएगा उसे कार्बनिक खेती कहेंगे दोस्तों। फिर से सुनिए, खेती की वह प्रणाली जिसमें रसायनों का पूर्ण बहिष्कार किया जाता है उसे रासायनिक खेती कहते हैं। अब आ गया दोस्तों कार्बनिक खेती का महत्व क्या है। कार्बनिक खेती जरूरी है जिससे कि उच्च गुणवत्ता का खाद्यान्न समुचित मात्रा में सर्वदा उपलब्ध होता रहे। दोस्तों कार्बनिक खेती से दोस्तों प्रदूषण नहीं फैलता है। कार्बनिक कृषि से पर्यावरण पर विषैली गैसों का प्रभाव कम होता है। ये दोस्तों आप लोग रासायनिक खेती करेंगे, खेत में दवा छिड़केंगे तो दवा दोस्तों उड़ता है और दूर दूर तक महकता है दोस्तों, जिससे विषैली गैस का प्रभाव पड़ता है पर्यावरण पर। अगला है कार्बनिक खेती से जल प्रदूषण नहीं होता है। कार्बनिक खेती से जल प्रदूषण नहीं होता दोस्तों। यदि आप कार्बनिक खेती करेंगे तो आपके खेत में जल कम लगेगा।
कार्बनिक खेती से हमारा पर्यावरण सुरक्षित रहेगा, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया। कार्बनिक खेती द्वारा जल संकट को दूर किया जा सकता है। जल संकट को दूर किया जा सकता है, कैसे किया जा सकता है दोस्तों? क्योंकि कार्बनिक खेती करने से दोस्तों पानी रासायनिक खेती के रासायनिक खेती में यदि चार लीटर पानी लग रहा है दोस्तों, कार्बनिक खेती में आपका डेढ़ लीटर पानी ही लगेगा। तो दोस्तों इसका ध्यान दीजिएगा। कार्बनिक खेती से मृदा की उर्वरता बनी रहती है। कार्बनिक खेती करने से दोस्तों मृदा की उर्वरता भी बनी रहती है और मृदा की उर्वरता बढ़ती है, कम नहीं होती है। लेकिन रासायनिक खेती करने से मृदा की उर्वरता घटती जाती है। कार्बनिक खेती जैव विविधता बनाए रखने में सहयोगी होता है। कार्बनिक खेती से जैव विविधता भी बनाने में सहयोगी होता है दोस्तों। कार्बनिक खेती की लागत कम हो जाती है और आय बढ़ जाती है। कार्बनिक खेती दोस्तों लागत कम होती है लेकिन आय बढ़ जाती है, लेकिन दोस्तों धीरे धीरे फायदा होता है organic खेती का। आगे देखते हैं, कार्बनिक खेती से भूमि में उपस्थित सूक्ष्म जीव क्रियाशील रहते हैं और मृदा की उर्वरता बढ़ जा बढ़ जाती है। मैंने पहले ही आप लोगों को बता दिया कि मृदा की उर्वरता बढ़ जाती है, कृषक की आय बढ़ जाती है कार्बनिक खेती से दोस्तों, लेकिन धीरे धीरे बढ़ती है दोस्तों, क्योंकि कार्बनिक खेती धीरे धीरे प्रभाव खेत पर डालता है। अगला पॉइंट सॉरी अगला क्वेश्चन है, vermi compost क्या है, इसके प्रभावी उपयोग की व्याख्या कीजिए। तो दोस्तों केचुए से निर्मित कंपोस्ट को vermi compost कहते हैं। केचुए की निर्मित केचुए द्वारा निर्मित कंपोस्ट को vermi compost कहते हैं। एवं इसमें होता क्या क्या दोस्तों देख लेते हैं। केचुए की आहार नालिका द्वारा निकाली गई मिट्टी में साधारण मिट्टी की अपेक्षा एक दशमलव पाँच गुना चूना, मिट्टी के बारीक कणों की संख्या एक दशमलव सात पाँच गुना, नाइट्रोजन पाँच गुना, फास्फोरस सात पाँच गुना, पोटेशियम ग्यारह गुना बढ़ जाती है, जो मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने में बहुत ही सहायक होती है। तो दोस्तों साधारण मिट्टी के अपेक्षा दोस्तों एक दशमलव पाँच गुना चूना, मिट्टी के बारीक कण की संख्या एक दशमलव सात पाँच गुना, नाइट्रोजन पाँच गुना, फास्फोरस सात पाँच गुना, पोटेशियम ग्यारह गुना बढ़ जाती है दोस्तों। किसमें दोस्तों? कंपोस्ट, vermi compost में। आगे चलते हैं, देखते हैं जैव उर्वरक क्या होता है, biofertilizer. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जैव उर्वरक का सूक्ष्म जीवधारियों का उत्पादन है। जैव उर्वरक का सूक्ष्म जीवधारियों का उत्पादन है दोस्तों, जिसे जीवित जीवाणुओं का लिग्नाइट या कोयला सदृश पदार्थों के चूर्ण में मिश्रित करके तैयार किया जाता है। यह जीवधारी वायुमंडलीय नाइट्रोजन को भूमि में फिक्स कर देते हैं। दोस्तों जो यह जीवधारी होती हैं, biofertilizer होती हैं, वो वायुमंडलीय नाइट्रोजन को भूमि में फिक्स कर देते हैं। तो जैव उर्वरक सूक्ष्म जीवधारियों का उत्पादन है, जिसे जीवित जीवाणुओं का लिग्नाइट या कोयला सदृश पदार्थों के चूर्ण में मिश्रित करके तैयार किया जाता है। यह जीवधारी वायुमंडलीय नाइट्रोजन को भूमि में फिक्स कर देते हैं, स्थिर कर देते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोगों को चार क्वेश्चन अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों आप लोगों के फर्स्ट सेमेस्टर की एग्जाम इसी महीने के दिसंबर में पंद्रह तारीख के बाद हो सकती है या पंद्रह तारीख से पहले भी हो सकता है, लेकिन दस तारीख के बाद होगा, इतना आप लोग जान लीजिएगा। लेकिन इसी मंथ में दिसंबर में आप लोगों का एग्जाम स्टार्ट होने वाला है, तो आप लोग अभी से तैयारी करिए, समय ज़्यादा नहीं है दोस्तों। और आप लोग इस चैनल पर फर्स्ट सेमेस्टर की सभी विषय की तैयारी कर लेंगे। हम इस चैनल पर सभी विषय की तैयारी कराएंगे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों को भी भेजिएगा दोस्तों, ताकि उन लोगों की भी तैयारी अच्छे तरीके से हो सके। और इसका पीडीएफ दोस्तों अब यदि आप लोगों को चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक, व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ ले सकते हैं। और किसी भी सब्जेक्ट का नोट्स चाहिए तो दोस्तों उसके लिए भी आप लोग मैसेज करके उसका नोट्स ले सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।